प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे au को kya padhte hain। अगर ये किसी शब्द में हो तो वहाँ पर au को क्या पढ़ा जाएगा, तो आज की वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे। तो देखिए, अगर किसी शब्द में अगर किसी शब्द में au हो तो वहाँ पर au का उच्चारण ओ किया जाएगा। au का उच्चारण ओ किया जाएगा। आपके सामने दो शब्द हैं, देखिए इस शब्द पर चलते हैं। यहाँ पर au है, इसका उच्चारण ओ किया जाएगा। तब हम इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण करते हैं शोष। इस वाले सौ में ओ है, तब हम इस शब्द को पढ़ेंगे शोष। ठीक उसी प्रकार इसे पढ़ेंगे पोष। तो आपको ये नियम समझ आ ही चुके होंगे। अब आपको नोट्स बताते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में au हो तो वहाँ पर au को ओ पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है शोष, पोष और au है। au इसमें भी है, इसमें भी है, तब इनका उच्चारण हो जाता है शोष, पोष। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.